अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और पेपर की अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। कुछ स्टूडेंट्स पेपर के हवाले से एक क्वेश्चन पूछ रहे थे बार बार कि सर ऑडिट के पेपर को किस तरीके से अटैम्प्ट करना है, इसकी कोई सजेस्टेड अप्रोच शेयर कर दीजिए। तो आप लोगों के साथ एक सजेस्टेड अप्रोच शेयर कर रहा हूँ। ये अप्रोच मैंने खुद भी इसको टेस्ट किया है और अगर मैं स्टूडेंट होता तो इसी अप्रोच के मुताबिक पेपर देता, लेकिन बहरहाल ये एक सजेस्टेड अप्रोच है। अगर इसमें आपको कुछ चीज़ें पसंद आएँ, अच्छी लगें तो आप उनको फॉलो करने की कोशिश कीजिएगा। इसमें चूँकि ये वक्त जो चल रहा है ये आपका बड़ा कीमती है, परसों सुबह आपका पेपर है, तो मैं कोशिश करूँगा आठ से दस मिनट में मैंने जो चीज़ें भी आपके साथ शेयर करनी है, की पॉइंट्स, वो सारे शेयर कर दूँ। तो जो प्रेजेंटेशन है ये basically how to attempt paper, ये CAF nine audit and assurance के लिए रेलिवेंट है। और इसमें एक दो डिस्क्लेमर मैं शेयर करना चाह रहा हूँ आपके साथ। पहली चीज़ ये है कि ये सिर्फ एक सजेस्टेड अप्रोच है, यानी आपके लिए लाजमी नहीं इस अप्रोच को फॉलो करना। अगर आप ऑलरेडी पेपर अटेम्प्ट करने के लिए अपना, हर स्टूडेंट का अपना स्टाइल होता है, अपनी अप्रोच फॉलो कर रहे हैं कोई और उसमें कामयाब है तो उसी अप्रोच को फॉलो कीजिए। ये अप्रोच कोई लाजमी अप्रोच नहीं है कि आप इसी के मुताबिक आपने पेपर सॉल्व करना है। और दूसरा, ये अप्रोच हर पेपर के लिए सूटेबल नहीं है। ये स्पेसिफिकली सिर्फ और सिर्फ CAF nine audit and assurance का पेपर अटेम्प्ट करने के लिए उसको सामने रख के ये अप्रोच डिज़ाइन की गई है। नो डाउट इसमें कुछ स्टेप्स ऐसे भी होंगे जो दूसरे पेपर्स के लिए भी यूजफुल हैं, लेकिन बहरहाल स्पेसिफिकली इस प्रेजेंटेशन, इस वीडियो का objective CAF nine audit and assurance के पेपर को कैसे अटेम्प्ट करना है स्पेसिफिकली उस पर गाइडेंस प्रोवाइड करना है आपको। और तीसरी चीज़, ये अप्रोच हर स्टूडेंट के लिए सूटेबल नहीं है। ये सिर्फ आ, मैं अपने स्टूडेंट्स के लिए जो मेरे CAF nine audit and assurance के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बना रहा हूँ। बाकी जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं जो दूसरे टीचर्स से स्टडी किया जिन्होंने सब्जेक्ट, उनके लिए बेहतर यही है कि वो अपने रेलिवेंट टीचर की जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स उनके साथ शेयर किए गए हैं उनको फॉलो करें। जी आ, आज की इस वीडियो को मैंने तीन हिस्सों में डिवाइड किया है। बिफोर द पेपर क्या करना है, ड्यूरिंग द पेपर क्या करना है और आफ्टर द पेपर क्या करना है। आपने तीनों फेजेस के पॉइंट्स को गौर से सुनना है। बिफोर द पेपर आपने जैसे कि अभी आपका फेज चल रहा है, बिफोर द पेपर से मुराद है लास्ट डे आपका पेपर से पहले, यानी कल आने वाला जो कल है वो दिन मंडे का और आज की रात जो है, इसमें आपने सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स को रिवाइज करना है, ठीक है। और इसमें कोई नई चीज आपने नहीं सीखनी, यानी फर्ज कीजिए अगर कोई टॉपिक या अगर कोई चैप्टर रह गया है तो इस टाइम पे आपके लिए उस चैप्टर को कवर करना अहम नहीं है, उस टेन परसेंट को कवर करना अहम नहीं है जो आपने स्किप कर दिया था, बल्कि उस 90 परसेंट को कवर करना, रिवाइज करना अहम है जो ऑलरेडी आपने कवर किया हुआ है और लास्ट डे में आपके लिए उसको रिफ्रेश करना लाजमी है। तो आखिरी दिन में आपने कोई नई चीज नहीं करनी। फिर इसके बाद इस टाइम में आके जब आपके पास तकरीबन कोई 36 आवर्स बचे हैं, इसमें आपने कोई नया कोई पास पेपर का क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करना, कोई केस स्टडी अटेम्प्ट नहीं करनी, ना रिटन फॉर्म में ना वर्बली। इस वक्त याद रखिए क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना अहम नहीं है, क्वेश्चन इस वक्त अहम नहीं है, इस वक्त सिलेबस अहम है। तो सिलेबस को कवर करने की तरफ तवज्जो दीजिए। अगर आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना शुरू हो जाएंगे, चाहे ज़बानी कलामी क्यों ना, तो क्वेश्चन चूंकि एक स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर बनाया गया होता है तो उसको अटेम्प्ट करने में या इवन ज़बानी कलामी भी उसको अटेम्प्ट करने में टाइम ज़्यादा लग जाता है। और हमने इस वक्त मिनिमम टाइम में मैक्सिमम कंसेप्ट्स की रिवीजन करनी है। तो इस वक्त में आपने पास पेपर के क्वेश्चन को अटेम्प्ट ना कीजिए, सिर्फ कंसेप्ट्स को रिवाइज कीजिए। और एग्जाम से पहले याद रखिए ज़रूरी होता है गुड स्लीप। आपने 6 से 8 घंटे, यानी कल की जो रात होगी इसमें आपने 6 से 8 घंटे लाजमी सोना है, क्योंकि ज़रूरी है कि जिस वक्त आप पेपर देने के लिए जाएं उस वक्त आप फ्रेश माइंड के साथ जाएं, एग्जॉस्टेड माइंड के साथ ना जाए। यानी ये ना हो कि आप सुबह 4-5 बजे तक पढ़ रहे हैं, 1-2 घंटे सिर्फ सोए हैं और फिर आप उसके बाद पेपर देने के लिए चले गए हैं। आपका माइंड उस वक्त जो है वो फिर तैयार नहीं होगा उस पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए। तो पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए अच्छी परफॉर्मेंस के लिए ज़रूरी है कि आप फ्रेश माइंड के साथ जाएं। तो उसके लिए अच्छी नींद होना ज़रूरी है, यानी 6 से 8 घंटे आपने ज़रूर सोना है। फिर इसके अलावा आपने एग्जाम सेंटर में 30 मिनट पहले पहुंचना है, यानी जो भी आपका पेपर का टाइम है, 9 बजे अगर स्टार्ट टाइम है पेपर का, तो आपने 8:30 बजे एग्जाम सेंटर में पहुंचना ज़रूरी है। ये साइकोलॉजिकल एक फैक्टर होता है कि अगर आप उस जगह पे आधा घंटा पहले पहुंच गए हैं और फिर इसके बाद पंद्रह मिनट पहले आपने अपना जो चेयर है, सीट है जिस पर बैठ के पेपर देना है, उस पर भी स्टार्ट टाइम से पंद्रह मिनट, दस पंद्रह मिनट पहले आपको बैठ जाना चाहिए। क्योंकि जो नॉर्मली जब हम पेपर देने जाया करते थे तो तकरीबन पंद्रह बीस मिनट पहले वो गेट ओपन हो जाया करता था और स्टूडेंट जो है वो अपनी सीट्स पे बैठना शुरू कर देते थे। तो एक साइकोलॉजिकल एडवांटेज हासिल लेने के लिए आपने पंद्रह मिनट पहले, दस से पंद्रह मिनट पहले अपनी उस सीट पे बैठना है जिस पे बैठ के आपने पेपर अटेम्प्ट करना है। इससे बेसिकली हम एनवायरनमेंट के साथ कंपेटिबल हो जाते हैं, रिलैक्स हो जाते हैं हम, और परफॉर्मेंस में अच्छा स्टार्ट देने के लिए ज़रूरी होता है। तो आपने एग्जाम सेंटर में भी आधा घंटा पहले पहुंचना है और कोशिश करनी है कि 10-15 मिनट पहले ही आप अपनी सीट पे बैठ जाएं ताकि आप कंफर्टेबल हो सकें उस पोजीशन में, उस लोकेशन से जिसमें बैठ के आपने पेपर अटेम्प्ट करना है। फिर इसके बाद ड्यूरिंग द पेपर क्या करना है जी, आपने सबसे आपके जो ड्यूरिंग द पेपर यानी सवा तीन घंटे हैं, इसको मैंने दो बड़े हिस्सों में डिवाइड किया है। एक हिस्सा है हमारा रीडिंग एंड प्लानिंग, जिसमें आपका पंद्रह मिनट का रीडिंग टाइम भी आ जाता है और उसके बाद जो आपने अटेम्प्ट करना है पेपर वो भी आ जाता है। तो आपके पेपर को मैंने दो हिस्सों में डिवाइड किया है। एक तकरीबन पैंतालीस से साठ मिनट का टाइम जो कि रीडिंग एंड प्लानिंग टाइम है, इसमें आपने अपनी आंसर शीट पे एक लफ्ज भी नहीं लिखना। और दूसरा टाइम जो है वो आपका राइटिंग टाइम है, जिसमें जो तकरीबन सवा दो ढाई घंटे का टाइम होगा, इसमें आपने अपने पेपर को रिटर्न फॉर्म में अटेम्प्ट करना है। इस रीडिंग एंड प्लानिंग वाले टॉपिक में आपने uh, सबसे पहले क्या करना है कि सबसे पहले आपने क्वेश्चंस को रीड करना है। कौन से क्वेश्चंस को रीड करना है? रिप्रोडक्शन वाले क्वेश्चन को। यानी आपको पेपर में दो तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे, एक केस स्टडीज वाले और एक रिप्रोडक्शन वाले। तो आपने सबसे पहले जो रीडिंग इस तरीके से रीडिंग नहीं करनी कि तरतीब से पहले क्वेश्चन नंबर वन पढ़ लिया, फिर क्वेश्चन नंबर टू, फिर क्वेश्चन नंबर थ्री, इस तरीके से नहीं करना, बल्कि आपने पहले क्वेश्चन को देख के अंदाजा लगाना है कि कौन सा क्वेश्चन केस स्टडी का और कौन सा रिप्रोडक्शन का है। यह आसानी से पता चल जाता है। नॉर्मली जो क्वेश्चंस बड़े क्वेश्चंस होते हैं वो केस स्टडी वाले होते हैं और जो क्वेश्चन पांच छह लाइंस तक होते हैं वो रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन होते हैं। तो आपने केस स्टडी वाला क्वेश्चन छोड़ देना है, रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन पढ़ना है और रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन पढ़ के पढ़ते हुए आपने की वर्ड्स को अंडरलाइन करते रहना है और रिक्वायरमेंट में भी और क्वेश्चन में भी। और एंड पे पढ़ने के बाद आपको पता चल जाएगा कि ये किस चैप्टर का क्वेश्चन है और उसने कंसेप्ट कौन सा पूछा है। तो आपने क्वेश्चन के एंड पे कोशिश करनी है कि चैप्टर नंबर लिख दें अगर आपको याद हो, लेकिन चैप्टर नंबर इतना अहम नहीं है। हाँ, वो कंसेप्ट जिसके ऊपर ये क्वेश्चन बेस कर रहा है, आपने उस कंसेप्ट को लिख देना है। ये काम आपने करना है। फिर अगला क्वेश्चन पढ़ना है कंसेप्ट रिप्रोडक्शन वाला ही, केस स्टडी वाला नहीं, रटे वाला क्वेश्चन पढ़ना है, उसमें कीवर्ड्स को अंडरलाइन करना है, एंड पे चैप्टर नंबर हो सके तो चैप्टर नंबर, वरना चैप्टर नंबर नहीं तो कम से कम वो कंसेप्ट जिसके ऊपर ये क्वेश्चन बेस कर रहा है उस कंसेप्ट को लिख देना है। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब आप सारे पेपर में ये लिख देंगे तो आपका माइंड जो है वो सिर्फ उन चैप्टर्स और उन कंसेप्ट्स के ऊपर फोकस करना शुरू कर देगा सबकॉन्शियस में, जो कि आपने पेपर पे लिखे होंगे जिसका क्वेश्चन उसने पूछा है। यानी जो चैप्टर्स उसने टेस्ट नहीं किए एग्जाम में, आपका माइंड उन सारे चैप्टर्स को, उन सारे कंसेप्ट्स को इरेलीवेंट कर देगा और फोकस हो जाएगा। अच्छा, अब आपने वन बाय वन जितने भी आपके रिप्रोडक्शन के क्वेश्चंस हैं उन सबको पढ़ते जाना है, एंड पे चैप्टर नंबर और कंसेप्ट जरूर लिखते जाना है। जैसे मेरे सामने ये लास्ट अटेम्प्ट का क्वेश्चन पेपर है, तो इसमें मैंने फॉर एग्जांपल सिर्फ समझाने के लिए आपके साथ शेयर कर रहा हूं, क्वेश्चन नंबर वन पढ़ा, इसमें कंफर्मेशन का लफ्ज था अहम, मैंने उसको अंडरलाइन कर लिया। फिर आगे पढ़ते पढ़ते रिक्वायरमेंट्स में एडिशनल प्रोसीजर का वर्ड अहम था, मैंने उसको अंडरलाइन कर लिया। और फिर उसके बाद क्वेश्चन के एंड पे मैंने लिख दिया external confirmation and auditors course of action, यानी मुझे पता चल गया ये एक्सटर्नल कंफर्मेशन वाला चैप्टर है। फॉर एग्जांपल ये राइस की बुक के लिहाज से नंबरिंग डिफरेंट है, आई कैप की बुक के लिहाज से नंबरिंग डिफरेंट है। राइस बुक में मुझे पता चल गया ये चैप्टर 14 है, मैंने एंड पे हैश चैप्टर 14 लिख दिया और उसके बाद आगे लिख दिया external confirmation and auditors course of action, कि ये कंसेप्ट है जो उसने पूछा है। क्वेश्चन नंबर टू मैंने पढ़ा, इसको अंडरलाइन किया, इसमें पॉइंट ऑडिटर का वर्ड था, कंपनीज एक्ट का कीवर्ड था, मैंने उसको अंडरलाइन किया, प्रोसेस का कीवर्ड था उसको अंडरलाइन किया, और फिर मुझे पता चल गया ये कंपनीज एक्ट में चेंज ऑफ ऑडिटर के ऊपर बेस कर रहा है क्वेश्चन, तो मैंने एंड पे हैश चैप्टर सेवन लिख दिया, आ, सिर्फ नंबर सेवन लिख दिया और आगे उस कंसेप्ट को सिर्फ दो तीन अल्फाज लिख दिए, जिससे मुझे पता चल गया कि ये किस कंसेप्ट के ऊपर क्वेश्चन बेस कर रहा है। मैंने लिख दिया change of auditor legal provision, यानी लीगल प्रोविजन में से क्वेश्चन पूछा और कौन सा, चेंज ऑफ ऑडिटर का। फिर मैंने क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट बी पढ़ा, इसमें उसने रिक्वायरमेंट में एडिशनल मैटर्स का वर्ड यूज किया, वो मेरे लिए कीवर्ड था, उसको अंडरलाइन कर लिया मैंने। और first year of E audit, ये मैंने अंडरलाइन कर लिया, ये मेरे लिए कीवर्ड था। तो मुझे पता चल गया कि ये हमारा प्लानिंग मैटर्स में से क्वेश्चन उसने पूछा है जो कि इनिशियल ऑडिट से रिलेट करता है। तो मैंने आगे चैप्टर नंबर लिख दिया नाइन और उसके बाद ब्रैकेट में लिख दिया initial audit engagement planning matters. इसी तरह आप आगे चलते जाएंगे, क्वेश्चंस को पढ़ेंगे, उसकी रिक्वायरमेंट्स को पढ़ेंगे, अंडरलाइन करेंगे कीवर्ड्स को और एंड तक क्वेश्चन पे पहुंचे, क्वेश्चन को कंप्लीट करते करते आप इस काबिल हो जाएंगे, आपको पता चल जाएगा ये किस चैप्टर में से क्वेश्चन उसने पूछा है और किस कंसेप्ट के ऊपर बेस कर रहा है। कंसेप्ट को दो तीन अल्फाज में लिख दीजिए, लेकिन याद रखिए बहुत ज्यादा वर्ड्स ना लिखिए, क्योंकि नॉर्मली जो एग्जामिनर होते हैं या जो उधर इन्विजिलेटर हो गए वो इस चीज को पसंद नहीं करते कि स्टूडेंट ने बहुत ज्यादा चीजें लिखी हों। एक दो अल्फाज या अंडरलाइनिंग वगैरह करना वो तो आपको पता है नेचुरल होता है, उसके बगैर पेपर अटेम्प्ट नहीं हो सकता, लेकिन बहुत ज्यादा वर्ड्स लिखने से अवॉइड करें, सिर्फ की वर्ड्स लिखें जिससे आपको पता चल जाए कि एक चैप्टर नंबर कौन सा है और अहम चीज कंसेप्ट कौन सा उसने टेस्ट किया है। जब आपने ये काम कर लेंगे, यानी रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन सारे कंप्लीट हो गए, फिर उसके बाद आपने क्या करना है, आपने फिर दोबारा वापस आना है और अब की बार जो केस स्टडी वाले बड़े क्वेश्चंस थे उनको पढ़ना है। आपने उसी तरह जिस तरह रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन को पढ़ा था, केस स्टडी के क्वेश्चन को भी पढ़ना है और उसमें कीवर्ड्स को अंडरलाइन करना है और उसके साथ ही साथ अपने की डिसीजंस को भी मार्क करते रहना है। की डिसीजन से मुराद है जैसे अगर वो रिस्क असेसमेंट का क्वेश्चन है तो जिस इंफॉर्मेशन से रिस्क अराइज हो रहा है आपने उसको अंडरलाइन कर लिया और उसके साथ यहाँ उसको सर्कल कर लिया, रेक्टेंगुलर बॉक्स में ले आए और उसके साथ आप लिख सकते हैं कि आपने इस रिस्क को कैसे एक्सप्लेन करना है, दो तीन अल्फाज लिख सकते हैं। इसी तरह अगर वो इंटरनल कंट्रोल वीकनेस का पूछता है आपसे तो आप उसको अंडरलाइन कर सकते हैं क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते जो जो वीकनेस आपके सामने आएगी, और उसको ब्रीफली आप एक दो अल्फाज में बता सकते हैं कि आपने इसकी हेडिंग कैसे बनानी है। इसी तरह इंपैक्ट ऑन रिपोर्ट है, अगर वो वाली केस स्टडी आती है आपने क्वेश्चन को पढ़ते जाना है और पार्ट वन टू थ्री इसमें जो भी आपका इंपैक्ट होगा केस स्टडी पढ़ते हुए आपके जहन में जो पहली असेसमेंट आई कि इसमें क्वालिफाइड ओपिनियन हो सकता है, एडवर्स हो सकता है, आपने वो साइड पे क्यू ए ये अल्फाज लिख के एब्रीविएशन में जिससे आपको पता चल जाए कि आपकी इनिशियल असेसमेंट इस केस के बारे में क्या थी, आपने वो लिख देना है और अहम चीजों को अंडरलाइन कर देना है, जैसे मटीरियलिटी, प्रॉफिट वगैरह इस कैलकुलेशन में, या जो भी उसने इशू डिस्कस किया उसको अंडरलाइन कर देना है। या अगर सब्सटेंटिव प्रोसीजर का कोई क्वेश्चन आता है और या किसी केस स्टडी के अंदर वो सब्सटेंटिव प्रोसीजर को मिक्स कर देता है तो आपने अंडरलाइन कर देना है कि इसमें अंडरलाइन करके कि इस इंफॉर्मेशन से मुझे पता चल गया इन्वेंट्री के प्रोसीजर बताने हैं, इस इंफॉर्मेशन से मुझे पता चल गया वैल्यूएशन ऑफ डेटर्स के प्रोसीजर बताने हैं।
तो रीडिंग ये आप इस तरह वन बाय वन सारी केस स्टडीज को पढ़ लेंगे। तो पहला जो आपका फेज होगा पेपर का रीडिंग एंड प्लानिंग फेज है, जो तकरीबन 45 से 45 मिनट से कम नहीं इसके ऊपर लगने चाहिए और 60 मिनट से ज्यादा नहीं लगने चाहिए। इस फेज में आपने डिसाइड कर लिया, आपने पूरा पेपर पढ़ लिया और पूरे पेपर में आपने डिसाइड कर लिया कि उसने आपके सिलेबस में से कौन-कौन से कंसेप्ट्स के ऊपर क्वेश्चन सेट किए हैं और केस स्टडीज में आपने पढ़ के ये डिसाइड कर लिया कि किस केस स्टडी में कौन-कौन सा इंपैक्ट आ रहा है, जैसे कौन-कौन से रिस्क वाली केस स्टडी में कौन-कौन से रिस्क हैं, वीकनेसेस वाली केस स्टडी में कौन-कौन सी वीकनेसेस हैं, इंपैक्ट ऑन रिपोर्ट वाली केस स्टडी में कौन-कौन सा इंपैक्ट आ रहा है और प्रोसीजर में किस-किस एरिया के प्रोसीजर वो आपसे पूछ रहा है। डिटेल्स आपने अभी नहीं लिखी, यानी प्रोसीजर में सिर्फ इतना डिसाइड कर लिया वैल्यूएशन ऑफ डेटर्स के प्रोसीजर हमने लिखने हैं, आगे वो क्या प्रोसीजर लिखना है वो अभी डिसाइड नहीं किया क्योंकि अभी आप सिर्फ प्लानिंग कर रहे हैं। तो ये काम कर लिया। जब आप ये फेज कंप्लीट कर लेंगे, फर्ज कीजिए इसमें 50 मिनट लग गए, तो अभी आपने अपनी आंसर शीट के ऊपर एक लफ्ज भी नहीं लिखा हुआ, याद रखें, लेकिन आपने परेशान नहीं होना, आंसर शीट पे एक लफ्ज भी नहीं है, लेकिन टेक्निकली आपने पूरे का पूरा जो पेपर है उसको नॉकआउट कर दिया। अब आपका सिर्फ ये है कि जो आपने प्लान किया है आपने उसको अप्लाई करना है अपने, अ, अ, आंसर शीट के ऊपर। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, हम नेक्स्ट स्टेज की तरफ चलते हैं जो कि है हमारी राइटिंग स्टेज। जी, ये जो राइटिंग फेज है ये आपका तकरीबन ढाई घंटे के करीब होगा। जैसे अगर आपने 45 मिनट में अपना पहला फेज मुकम्मल कर लिया, प्लानिंग वाला और रीडिंग और प्लानिंग वाला, तो उसके बाद बाकी आपके पास तकरीबन ढाई घंटे होंगे। ऊंच नीच हो सकते हैं, इसमें 5-10 मिनट ऊपर भी लग सकते हैं और हो सकता है आपके पास राइटिंग टाइम 5-10 मिनट कम हो, लेकिन उसमें भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। राइटिंग फेज में हमारी अप्रोच क्या होगी? हमारी बेसिक अप्रोच ये होगी कि हमने इजी क्वेश्चन और रिप्रोडक्शन के क्वेश्चंस को पहले करना है और केस स्टडी और डिफिकल्ट क्वेश्चंस को बाद में करना है। तो सबसे पहले आपने इजी क्वेश्चंस को पढ़ना है। और एक चीज ध्यान में रखिएगा, अहम चीज है, ये स्टूडेंट भी क्वेश्चन पूछते थे कि सर क्या एग्जाम में क्वेश्चंस को तरतीब से करना लाजमी है? इसका जवाब है नहीं। आप क्वेश्चन नंबर 7 पहले कर सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 बाद में कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन स्टूडेंट पूछते थे सर क्या पार्ट्स को तरतीब से करना लाजमी है? इसका आंसर है ये भी नहीं अहम। और ये गौर से सुनिएगा, आपने अपनी आसानी के लिहाज से जो भी पार्ट पहले करना चाहे वो कर सकते हैं। आई कैप ये तो रिक्वायर करता है कि आपने हर पार्ट को, अ, अलहदा पेज से स्टार्ट करना है और हर पेज के ऊपर उस पार्ट की नंबरिंग आपने देनी है जिस क्वेश्चन को आप, जिस पार्ट को आप अटेम्प्ट कर रहे हैं। जैसे क्वेश्चन सेवन बी कर रहे हैं तो आपने पेज के टॉप पे सेवन बी लिखना है, ये तो आई कैप रिक्वायर करता है। लेकिन अगर आपने क्वेश्चन नंबर 7 उठाया है तो उसके सारे पार्ट तरतीब से करना लाजमी नहीं है कि पहले सेवन ए करे, सेवन बी करे, फिर सेवन सी करे, नहीं, लाजमी नहीं है। आप पहले सेवन बी कर सकते हैं, उसके बाद एट सी कर सकते हैं, उसके बाद टू ए कर दें, फिर फोर बी कर दें, फिर फाइव ए कर लें, फिर सिक्स सी कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अपनी तरतीब के लिहाज से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसीलिए मेरी आपको सजेशन ये है कि आपने पहले रिप्रोडक्शन वाले क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। इसका म-, इसका मकसद क्या है, एक तो हमें कॉन्फिडेंस मिलेगा कि हमने क्वेश्चन जो है जैसे जैसे आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते जाएंगे आपका माइंड भी वार्म अप होता जाएगा और आपको कॉन्फिडेंस आता जाएगा कि आपने सही पेपर अटेम्प्ट कर रहे हैं। और दूसरा ये कि इजी क्वेश्चन में मार्क्स लेना आसान होता है, तो पहले इजी मार्क्स हम सिक्योर कर ले, एंड पे फिर डिफिकल्ट मार्क्स की तरफ जाएंगे। तो सबसे पहले मेरी जो पहली सेशन ये है राइटिंग के वक्त आपने जिस तरह पढ़ते हुए पहले रिप्रोडक्शन रिटन वाले क्वेश्चंस को पढ़ा, उसके बाद केस स्टडी को पढ़ा, उसी तरह अब जब क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट कर रहे होंगे तो आपने पहले रिप्रोडक्शन के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। इसमें सीक्वेंस जैसे मैंने आपको बताया मैटर नहीं करता, आप आ, किसी भी क्वेश्चन का कोई भी पार्ट जो है उसको पहले अटेम्प्ट कर सकते हैं और किसी भी क्वेश्चन के किसी भी पार्ट को बाद में अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आपने पहले रिप्रोडक्शन के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, इसके बाद फिर आपने केस स्टडी की तरफ जाना है और केस स्टडीज में भी आपने पहले इजी वाली केस स्टडीज को अटेम्प्ट करना है, उसके बाद डिफिकल्ट वाली केस स्टडीज को अटेम्प्ट करना है। हाँ, एक दफा राइटिंग के वक्त याद रखिएगा, एक दफा पहले आपने क्वेश्चन को पढ़ लिया हुआ है, लेकिन जब आप आ, लिखने लगे इस फेज में यानी सेकंड फेज में, आपने एक दफा दोबारा क्वेश्चन को पढ़ लेना है, चाहे वो क्वेश्चन रिप्रोडक्शन का हो चाहे केस स्टडीज का हो, आपने एक दफा दोबारा इस क्वेश्चन को पढ़ लेना है, क्योंकि समटाइम ऐसा होता है फर्स्ट रीडिंग में कोई कंसेप्ट हम पिक नहीं कर पाते, उसमें चार वर्ड्स अहम थे, हमने फर्स्ट रीडिंग में हो सकता है दो या तीन वर्ड पिक किए हो सिर्फ। तो जब आप सेकंड टाइम रीडिंग कर रहे होंगे आपके जहन में ऑलरेडी उसकी बेस भी डेवलप हुई होगी, तो आप ज्यादा बेहतर तरीके से क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन का एनालिसिस कर सकेंगे। इसलिए जब आप लिखने लगे तो सेकंड टाइम भी आपने रीडिंग करनी है क्वेश्चन की राइटिंग फेज में भी, और क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को गौर से पढ़ लेना है। और रिक्वायरमेंट याद रखें बहुत अहम है। मैं अक्सर क्लास में कहा करता हूं कि आपकी छह महीने की तैयारी एक तरफ और एग्जाम में क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को समझना एक तरफ। तो राइटिंग फेज में क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को दोबारा पढ़ें तसल्ली से, एक दफा नहीं दो दफा पढ़ लें, तीन दफा पढ़ लें। जब आप श्योर हो जाए कि आपको पता चल गया है कि वो क्या क्वेश्चन रिक्वायर कर रहा है, उसके बाद लिखना शुरू करें। क्योंकि लिखने जब आप लिखना शुरू कर देते हैं ना तो फिर आप उसके बाद क्वेश्चन के ऊपर सोचना बंद कर देते हैं। तो अगर आपने फर्ज कीजिए गलत डायरेक्शन की तरफ चले गए, लिखना शुरू कर दिया, तो जब स्टार्ट में आपने लिखना शुरू किया, जब तक क्वेश्चन कंप्लीट नहीं होगा आप दोबारा क्वेश्चन पेपर की तरफ नॉर्मली नहीं नहीं जाते, तो आपको फिर एंड में जाके पता चलेगा कि ओहो ये तो क्वेश्चन मैंने स्टार्ट ही गलत किया है। तो इसीलिए चाहे टाइम थोड़ा सा ज्यादा लग जाए, लेकिन पहले श्योर हो जाए कि आपको रिक्वायरमेंट समझ आ गया है, उसके बाद क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना शुरू कर दीजिए। केस स्टडी भी आपने दोबारा करनी, रीडिंग करनी है और रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन भी आपने दोबारा पढ़ने हैं, रिक्वायरमेंट खासतौर पे समझनी है, उसके बाद क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना शुरू करना है। याद रखें क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हुए एक दो पॉइंट आपके जहन से निकल गए, ये बड़ा इशू नहीं है, लेकिन क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को ही आपने गलत समझा, ये बड़ा इशू है। नेक्स्ट एंड पे जब आप सारे क्वेश्चन को पहले आपने रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया, फिर आपने केस स्टडी के क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया, एंड पे एक दफा इंश्योर कर लीजिएगा, टिक लगाते रहे साथ साथ कि कोई क्वेश्चन ऐसा तो नहीं है जो टिक नहीं हुआ, या ऐसा क्वेश्चन तो नहीं है जो कि अब अनआंसर्ड है रह गया है। ठीक है, कंप्लीटनेस को इंश्योर कर लीजिएगा। और इसके साथ हमारा जो पेपर है वो कंप्लीट हो गया, जो ड्यूरिंग the paper वाला फेज था।
आफ्टर द पेपर आपने क्या करना है, एग्जाम हॉल से जब बाहर आना है कोई ज़रूरत नहीं किसी के साथ पेपर को डिस्कस करने की, सीधा घर आना है। घर आके तीन चार घंटे आपने सोना है ताकि आपका जो माइंड है वो रिलैक्स हो सके और आप अगले पेपर के लिए तैयार हो सकें। और फिर उसके बाद सोने के बाद जब आप उठेंगे तो अगले पेपर की तैयारी करना शुरू कर देनी है। ये थे हमारे आज के प्रेजेंटेशन। उम्मीद है कि आपको इसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स पिक किए होंगे जो आपके लिए वैल्यूएबल हो सकेंगे एग्जाम में पेपर अटेम्प्ट करते हुए। मजीद अगर आप किसी किस्म की कोई क्वेरी हो, कुछ चीज़ पूछना चाहते हो, आप व्हाट्सएप ग्रुप में भी पूछ सकते हैं और इस वीडियो के कमेंट्स में भी पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।